अबी शिक्षक साथियों और अभिवावकों को नमस्कार आज आपे लियाए हैं भाई SCRT कक्षातीन का विश्या है EBS पार्थ है चार चलें साथ साथ है तो प्यारे चुन्नो मुन्नो त्यार हो भै सभी हाँ जी इससे पहले की पार्ट सुरू करते हैं बता दें साथियों हरीकेश का अपड़ो यूटूब चैनल पर CRT का सारा सलेवस जिक्के वगरा बहुत कुछ मसाला है शेर जरूर कर दियो अगए देखो भई गाउं से आए दादा दादी आज गोरों के दादा दादी गाउं से आने वाले हैं सकूल से घर वापस आते समय वह अपने मित्र नीरज को बता रहा था दादा दादी मुझे बहुत प्यार करते हैं कहानी सुनते सुनते मैं दादा जी के पास ही सूजाता हूं मैं बहुत से कामों में उनकी मदद करता हूं मेरी दादी जी बहुत अच्छी दरी बनाती हैं लेकिन अब उनकी नजर कमजोर हो गई है उनकी आखों की जाँच भी करवानी है दादा जी के घुटनों में दरद रहता है वे बेंत लेकर चलते हैं सोचो और लिखो अब आपने बताना है प्यारे बच्चो क्या तुम्हारे घर में तुम्हारे दादा दादी या नाना नानी साथ रहते हैं हाँ यदि नहीं तो वे कहां रहते हैं और रहते हैं तो कौन-कौन रहते हैं हाँ मेरे प्रिवार में मेरे दादा दादी नाना नानी रहते हैं मेरे दादा को बहुत कम सुनाई देता है इसलिए हम उसके पास जाकर उंचा बोल के कहते हैं कि अरे ये ले लो उनको तब भी सुनाई नहीं देता यानि के थोड़ा सा उंचा दिखाई देता है पास में जा करके उनसे बोलना पड़ता है तो प्यारे बच्चों देखो जब हम बहुत छोटे थे तो कितनी परेशानिया उठाते थे हमें पालने पोशने के लिए कितनी रख का उंचा सुनाई देता है या हमें थोड़ी बहुत परेशानिया होते हैं तो बुरा नहीं मानना चानिये यदि नहीं तो वे कहां रहते हैं अगर नाना नानी साथ में नहीं है किसी के तो वो बता देते हैं वो अपने मां के घर में रहते हैं या फिर कहीं और रहते हैं तो उसका परिच्छे बच्चों दे सकते हो तुम किन कामों में उनकी मदद करते हो मैं अपने दादा जी को दवाई दे कर छड़ी दे कर पाड़ी दे कर खाना दे कर उनकी मदद करती हूं बहुत अच्छे शाबास नहीं नहीं ताजा ताजा ख़वर अखबार की या और कुछ सुनाते हो उनको हाँ जी जो उसमें टीवी में आती है रहा बर सारी बता देती हूँ सारी बताते हो क्या तुम्हारे परिवार में कोई चस्मा लगाता है नहीं मेरे परिवार में कोई चस्मा नहीं लगाता और यदि लगाता है तो कौन-कौन लगाता है प्यारे बच्चो आपने इसका जवाब देना है जवाब सुन रहे हैं यदि कोई बड़ा बजरुग आदमी आपके घर में चस्मा लगाता है तो उसके बारे में बता सकते हो उनमें से किसी एक का चितर बनाओ देखो चस्मा दि घर या आज प्रोस में भी कोई बैंत लेकर चलता है हाँ मेरे दादा जी डोगा रखते है हाँ डोगा या बैंत एक ही बात होती है बजरुग आदमी होते हैं उनको किसी सहारे की जरूत होती है बार बारे तो किसी छड़ी आदी का वो सहारे लेकर के चलते हैं पता लगाओ बैंत का चितर बनाओ तो वे एक डोगगा बना देओगे उरह है आजी देखांगे बढ़िया हाट डोगगा कोन मनाओगा फिर बुड़ा पमा पने वीच ये गई डोगगा रहे और अपने दादा दादी को दे द्याकरो डोगगा छड़ी जो भी मांगा मैं बादचित के दो मसीन लगाने की सला दी अब नाना जी नीरज के साथ रोज पारक में सैर करने जाते हैं तो वे नीरज के नाना जी हैं चितर में दिखाई दे रहा है और ये सैर करने के लिए जा रहे हैं इनको कम सुनाई दे रहा है और कानों में इनके मसीन लगाने की सला डोक्टर ने दी ह शोचो और लिखो क्या तुम्हारे प्रिवार के किसी सदस्चे को कम सुनाई देता है हाँ मेरे दादा जी को दादा जी को कम सुनाई देता है यदि हा तो तुम उसे अपनी बात कैसे समझाते हो हम उन्हें हाथों के साथ इसारे करके समझा देते हैं उनके पास आकर उंचा बोलकर समझा देते हैं हाथों से इसारा करके या उंचा बोलकर करके पास में आकर के समझा देते हैं प्यारे बच्चे ओगर उंचा सुनाई देता है किसी बुजरुग व्यक्ति को तो बार-बार प्रियास करना चाहिए हमें अपनी बात समझाने का हमें भी बुजरुगों होना है और अपने बुजरुगों को जितना आदर्मान सम्मान करेंगे उतना ही हमें आश्रिवाद यस विद्या मिलेगी क्योंकि जो बड़े बुजरुगों की शेवा करता है उसकी चार चीजें बढ़ते हैं आईू, विद्या, या सोरबल तो हमें भी अपने बुजरुगों की शेवा करने चाहिए भगवान का रूप होते हैं घर के बड़े बुजरुगों राचारिये विद्वान व्यक्ति कोई भी हो चाहिए दादी से बात चीते जब गोरों घर पहुंचा तो उसके दादा दादी आ चुके थे गोरों ने उनके पैर छुए और उनसे लिपट गया दादा दादी ने भी उसे प्यार से गले लगाया दादी जी ने गोरों को बताया कि उनके पडोस में रहने वाली अनित्ता जिसे बच्पन में पोलियो हो गया था अब वहिल चेर से सकूल जाती है उसने अपने सकूल में दोड परत्योगिता में भाग लिया था उसे पुर्षकार भी मिला था दादी ने यह भी बताया कि अनित्ता को पढ़ना अच्छा लगता है तो प्यारे बच्चो दादी ने बताया गोरों को की उनके प्रोस में अनित्ता नाम की लड़की थी जो पोलियो हो गया था बच्पन से ही दिव्यांग हो गई थी वो अब वो भील चेयर से पहिये वाली कुर्शी से सकूल में जाने लगी और साथ में पढ़ती है बच्चों के साथ है वहाँ के अध्यापकों ने बच्चों ने माता पिता ने उसका साथ दिया और वो मुख्य धारा में आकर के बच्चों के साथ पढ़ाई कर रही है बहुत गौरो ने कहा हाँ दादी जी मेरी कक्षा में पढ़ने वाला पवन देख नहीं सकता वह गाता बहुत अच्छा है नाटक वह दोड में भाग लेता है वह हमारे साथ हासी मजाक भी खूब करता है बाहर जाते से में वह एक सफेद छड़ी लेकर जाता है उसने बताया कि उसके जैसे कई बच्चे कैसेट वह कम्प्यूटर पर सुनकर तथा ब्रेल लीपी से पढ़ते हैं मिलकर करो मिलकर करो छूकर पहचानो और बताओ परती एक बच्चा एपने घर से कोई एक फल या सबजी लाए लियाओगे बई बच्चे बारी बारी शे आँखों पर पट्टी बांध कर फल या सबजी को छूकर या सूंग कर पहचाने उनके नाम भी बताएं छूकर बताए दियोगे बई तो जो भी सबजी है फल है कुछ में तो खुसबू आते है उससे पैचान सकते है जैसे फल है आम का खुसबू आ जाएगी इसी तरह से जैसे सबजी है अपने प्याज है उसमें से आ सकती हमें महक है और कुछ को छूकर के पैचान सकते हैं अलू है टमाटर है या फिर निंबु भी पिछाण लेगी शबाश सही नाम बताने पर अन्य अब चाहिए तो दूसरे बच्चोंने तालियाँ बजानी है जब वो सब्जी का सही नाम बता देगा चू करके या सूंग करके बच्चे उस फलने सब्जी के बारे में कोई अन्य जानकारी भी दें तो अच्छा भी करने है ये सबजी कहां उगती है कैसे खाई जाती है कच्ची खाई जाती है के पकी खाई जाती है इसको पकने में कितना से मैं लगता है कब बोई जाती है कब काटी जाती है और इसको बनाने के लिए क्या क्या करना पड़ता है तो सारी जानकारी आपको होनी चा वे लोग जो देख नहीं सकते उनके पढ़ने का एक खास तरिका होता है जिसे ब्रेल कहते हैं, ब्रेल लीपी में मोटे कागज पर उबरे हुए बिंदू बने होते हैं, उबरे होने के कारण इनहें छूकर पढ़ा जा सकता है, यह लीपी छै बिंदूओं पर आधारित होती ह कितने बिंदू होते हैं बैस में, ब्रेल एक मोटे कागज पर एक नुकिले ओजार से बिंदू बना कर लिखी जाती है, ब्रेल शीट पर हाथ फेर कर पढ़ा जाता है, तो यह प्यारे बच्चों जैसे जो बिलकुल अंदर से काले अक्सर हैं, वो तो उबरे हुए हैं, और जो सफेद अक्सर हैं, वो उबरे हुए नहीं हैं, छै छै बिंदू हैं, उनमें से जो उबरे हुए हैं, काले अक्सर दे रखें, एक का कोंशा काला है बैए, पहला कोने वाला, इसी तरह B का दो काले हैं, C के उपर के दो काले हैं, और D के उपर के दो काले और एक साइड का दाईं तरफ का काड़ा है इस तरह से आप A की पहचान कर सकते हो B की C की एकदम नहीं आएगा आपको भी यह धीरे धीरे अभ्यास करने से आएगा और इसी तरह के पेज होते हैं ब्रेल लीपी में किताबों के फिर जो आँखों से जिसको दिखाई नहीं देता या कम दिखाई देता समश्या है जिनको आँखों की वो ब्रेल लीपी से ही सारी बातें पढ़ते हैं किताबें पढ़ते हैं सर मने तो हनी ब्रेल लीपी में A B C लिखना आएगा ये भी सी लिखना आएगा, बेटा ब्यास करोगे तो तुम भी एब ब्रेल लिपी सीख सकते हो, ये लिपी का मतलब होता है बनावट अक्सरों की कैसी है और ये हमारे जैसे किताबों में अक्सर लिख रखे हैं उसकी बजाये, क्योंकि हम तो देख सकते हैं, इनको पढ़ सकत है तो उनके लिए छूकर पहचानने की लिपी है ये अक्षरों को छूकर के पहचाना जाता है और वो उपर उठे हुए अक्षर होते हैं उसको ब्रेल लिपी कहते हैं जो एक ब्रेल नाम के आदमी ने बनाई थी समझ में आया भाई आग्या जी आग्या आग्या आग्ये डालो बड़ों की सहता से उस पर कील की नोक से कोई खास आकार बनाते हुए थोड़ी थोड़ी दूरी पर छेद करो बड़ों की सहता ज़रूर लेनी है बहुत कील का काम करो पैन ने हो आथ में चोट खालो गए के भी हाँ जी तुम देखोगे की कागज के दूसरी तरफ कुछ उभार हो गई है अपने दोस्त से कहो की वह आखें बंद करें और कागज पर हाथ फेर कर अंदाजा लगा कर बताए की तुमने क्या बनाया है है नम उसके लिए है बताना सोचो कुछ लोग बिना देखे कैसे पड़ लेते हैं अपने घर के आसपास रहने वाले उन लोगों से जो देख नहीं सकते या जिनें कम दिखता है मिलो मिल लोगे बाई हाँ जी जरूर मिल लोगे दिये गए बिन्दूओं पर उनसे बात चीत करो क्या-क्या बात पूछोगे उनसे देखो जब तुम अपने घर से कहीं बाहर जाते हो तो तुम्हें क्या प्रेशानी आती है ऐसा परसन पूछना है बाई जिनको आँखों में सम मिल लोगे जी तुम उन्हें कैसे दूर करते हो एक ये परसन पूछना है उस व्यक्ति से जो आँखों में प्रेशानी है उससे ये पूछना है कि वे उस मिल तो वो कैसे दूर करता है फिर वो अपने आनुभाव बताएगा पैरों की आहट सुनकर तुम कैसे जान लेते हो क कौन व्यक्ति कमरे के अंदर आया है ये भी पर्षन पूछना है भई पूछ लोगे नहीं ठीक है जी पूछ लागे आपका भी अनुबव बड़ेगा रूसका अनुबव बांटेगा क्या तुम टीवी पर दिखाए जाने वाले कारेकरमों को सुन कर समझ लेते हो कैसे तो ये पर्षन पूछना आपने वे टेलिवीजन पर जो करेकरमावा हैं उनको कैसे समझते हैं वो कौन सात्रिका है उनका ज्यान ग्रहन करने का देखो प्यारे बच्चो हम आँखों से देखते हैं तो भी ज्यान ग्रहन करते हैं कानों से सुनते हैं तो भी ज्यान ग्रहन करते हैं नाक से सुंगते हैं तो भी हमें ग्यान मिलता है और जीव से चकते हैं तो भी ग्यान मिलता है और हमारी तवच्छा से हाथों से जो हमें अनुभव होता है ठंडा गरम है वो भी हमें ग्यान है अधे परशन पूछना है आपने उनसे क्या तुम केवल सुनकर अपनी करते हो तो यह भी परसन आपने पूछना है तो भय ये आठ दस पर्षन है प्यारे बच्चों ये आपने उस व्यक्ती से पूछने हैं जिसके आंखों में कोई-कोई दिक्कत है समश्या है और जो कहिन कहिन दिव्यांग है आँखों से आओ पर खें क्या सीखा तुम्हारे घर में कौन कौन वै कितने सदस्य हैं मेरे गर में माता जी पिता जी दादा जी बुवा जी एक भेन दो भाई हैं हम सब साथ हैं हम सब साथ हैं बहुत बढ़िया भई वे एक दूसरे की किस काम में मदद करते हैं मैं और मेरे भाई माता जी द्वारा धोय गए कपड़े उतार कर लाती हूँ और मेरे पिता जी की मदद करती हूँ खाना पकड़ाने में पानी देने में मेरे बुवा की भी मदद करती हूँ म पानी लाने में, खाना देने में शाबास, आगे देखो भई, तुमने अपने घर के किस सदस्टे से क्या सिखा मैंने अपनी माता जी से काम सिखा जैसे की पोच्छा लगाना, जाड़ू, निकालना मैंने अपने पापा से बढ़ना सिखा शाबास, और तुम्हारी कक्षा में क्या किसी बच्चे को कोई सारी रिक्समस्या है हाँ, हमारी क्लास में एक लड़की है जिसको हमेशा गुखार चड़ता है वो तो सारी रिक्समस्या खार है, चलो रोग है, वो भी सारी रिक्समस्या है लेकिन दिव्यांग बोलते हैं बेटा कुछ अंगों की कहिन कहिन कोई कमजोरी हो सकती है अंग हिंता हो सकती है तो कुछ बच्चे दिव्यांग हो जाते हैं कई बार पॉलियों हो गया आँखों में परेशानी हो गई हाथ में कहिन कहिन सुनने में समझ्या हो सकती है तो ऐसे बच्चों को जो दिव्यांग होते हैं उनकी विशेश आवसकता होती हैं ऐसे बच्चों को CWSN बच्चे बोलते हैं जैसे विशेश आवसकता वाड़े बच्चे विशेश जरूरत होती हैं उनकी तुम उसकी मदद कैसे करते हो अगर कोई बच्चा आपके विद्याले में है क पक्षया में है तो कहीं कामों में कर सकते हैं। जैसे वो पाने पशाब करने के लिए जाते हैं, उनका हाथ पकड़ करके उनकी साथा कर सकते हैं। तर वो चलते-चलते गिर जाएं। या कहिन कहीं मुशीवत में फश जाएं कोई कि चड़ा दी पार करना है तो उसको हम आराम से पार करवा दें प्यारे बच्चो इस पार्थ में हमने सिखा कि एपने साथियों के साथ हम सवेदन सिल बने विशेश अवसकता वाड़े विक्तियों की वावना को समझे हाला कि उनको दया की नहीं सायोग की जरूर तो होती है उनका यथा सम्भव सायोग करें प्यारे बच्चो और जहां पर उनको किसी भी परकार की कोई दिक्कत मैसूस होती है तो हम उनके साथ खड़े मिलें उनके साथ रहें उनकी भावना को समझें तो आप भी समझोगे ना अब बो बत्यों जेहिन जेहिन